हेलो दोस्तों, मैं अंकित मान और मैं एक डीजे और प्रोड्यूसर हूँ। Logic pro x की कंप्लीट BEGINNER COURSE की सीरीज़ में आपका स्वागत है। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है Control Bar Tools और LCD Display को लॉजिक में कैसे यूज़ करें और इनको यूज़ करके अपना वर्कफ्लो कैसे तेज़ करें। तो मैं आपको पहले बता दूं, आपको पता भी होगा, अगर मैं प्रेस करता हूं स्पेस कीबोर्ड में तो मेरा सॉन्ग स्टार्ट हो जाता है। अगेन प्रेस करूँगा तो बंद हो जाएगा। मैं जो आप निडल देख रहे हैं इसको रीजन सिलेक्ट करके आगे पीछे भी कर सकता हूँ। मान लीजिए मुझे यहाँ पे थोड़ा चेक करना है तो मैं पूरा नहीं सुनूंगा, मैं यहाँ पे जस्ट क्लिक करके स्टार्ट कर लूँगा। और इसको मैं जैसे हमारा मान लीजिए हमारा गाना चल रहा है, इसको उसके बाद ही मैं इसको सॉन्ग के चलते चलते मैं इसको आगे पीछे कर सकता हूँ। अब हम बात करेंगे जो आप यहाँ पे ये दो देख पा रहे हैं, इसको तो हम जस्ट आप देख रहे हैं इसका यूज़ तो किसी भी चीज़ को सिलेक्ट करने के लिए, काम करने के लिए। जो आप यहाँ पे ये प्लस वाला साइन देख रहे हैं इसको हम बोलते हैं मार्की टूल। इसका यूज़ एक्चुअली मैं आपको बताता हूँ। जैसे मान लीजिए मुझे ये सुनना है इतना एरिया में, या तो मैं ऐसे करूँगा, अगेन फिर मेरे को यहाँ पे आना पड़ेगा, फिर स्टार्ट करना पड़ेगा। तो मार्की टूल का यूज़ है बेसिकली कमांड प्रेस करेंगे तो आपका ये मार्की वाला साइन आ जाएगा और मैं रीजन सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो आप देखें कुछ यहाँ पे कुछ लाइट ग्रे टाइप का आ गया है, इसका मतलब है मैंने ये रीजन सिलेक्ट किया है। अब मैं मेरा सॉन्ग स्टार्ट करता हूँ। पहले मैं क्या करता था, यहाँ पे करता था क्लिक, तब मैं स्टार्ट करता था। अब मैं नॉर्मली स्पेस, स्पेस प्रेस करूँगा तो मेरा सॉन्ग स्टार्ट हो जाएगा जहाँ से मैंने सेलेक्ट किया था, और ये मेरा वहीं तक प्ले हुआ जहाँ तक मैंने सिलेक्ट किया हुआ है रीजन को। अगेन मैं प्रेस करता हूँ स्टार्ट, प्रेस, प्रेस करूँगा स्पेस, फिर वहीं से स्टार्ट हो जाएगा। और मैं फिर बाद में कहीं भी क्लिक करूँगा तो ये डिस्प्ले हो जाएगा, गायब हो जाएगा। ये सिर्फ हम एम्प्टी रीजन में ही करेंगे, जैसे मेरे को यहाँ पे करना है या ये इस वाले रीजन में करना है, इसको करना है, तो मैं यहाँ पे नॉर्मली सिलेक्ट मार्की टूल मेरा कमांड प्रेस करके ला के वो सिलेक्ट कर लूँगा। अब हम बात करते हैं इन टूल्स की। इनको हम बोलते हैं ट्रांसपोज बटन्स।
कुछ कुछ आपको समझ में भी आ रहा होगा, जैसे ये आपने बहुत बार देखा भी होगा प्ले का साइन होता है, तो इसमें आपको बताने की बात नहीं है, आप जस्ट करेंगे तो आपका प्ले हो जाएगा। और मैं अगर इसे फिर दबाऊंगा तो मेरा फिर प्ले होगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं, आपको पता भी है स्टॉप है, स्टॉप कर देंगे इसको। और ये जो साइन आ चुका है इसका मतलब है हमारा सॉन्ग स्टार्टिंग पे पहुंच जाएगा। तो स्टार्टिंग पे आ गया, इससे प्ले हो जाएगा, ये स्टॉप हो गया, स्टार्टिंग पे आ गया। इनका मतलब है बेसिकली, जैसे मेरे को थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ाना है तो वन वन बीट्स आगे बढ़ जाएगा ये, और यहाँ से वन वन बीट्स पीछे हो जाएगा। इसके बारे में बात करेंगे हम। जो आप रेड डॉट ये देख पा रहे हैं, रेड बटन, ये recording के लिए होता है बेसिकली। हम कोई भी ट्रैक सिलेक्ट करेंगे और इसको दबा देंगे तो हमारी recording स्टार्ट हो जाएगी। फिर वहाँ पे जैसे मैंने ये सिलेक्ट कर लिया है, अगर मैं इसको प्रेस करूँगा यहाँ से इस रीजन में आगे, मान लीजिए ये खाली रीजन में इसका प्रेस स्टार्ट करूँगा तो यहाँ पे मैं बाद में कुछ भी मेरे मीडिया कंट्रोलर जो मैं एक्सटर्नल मैंने मेरे इंटरफेस में कनेक्ट किया होगा वहाँ से मैं उसको रिकॉर्ड कर सकता हूँ। अगर मैं यहाँ पे प्रेस करूँगा रुक जाएगा। इस टूल का मतलब है cycle mode. जो आप यहाँ हल्का से देख पा रहे हैं पार्ट, अगर मैं इसको क्लिक करता हूँ तो येलो हो गया। इस येलो का मतलब है मैंने ये रीजन सिलेक्ट कर लिया है। जैसे हमने मार्केट टूल में देखा था, हमने कमांड ला के सिलेक्ट किया था, उस रीजन में हमारा सॉन्ग प्ले हुआ था। उसमें क्या हुआ था, जैसे हमने प्ले किया तो जो हमने सिलेक्ट रीजन किया हुआ है स्टार्टिंग से एंड तक एक बार प्ले होता है। इसमें क्या होता है, जैसे येलो पार्ट आपको दिख रहा है, इसमें जैसे मैं स्टार्ट करता हूँ तो आपने देखा ये एक तरह से लूप लग गया है। ये जब तक प्ले होता रहेगा, जब तक मैं इसको रोकूंगा नहीं, इसको मैं यहाँ से आगे या पीछे कर सकता हूँ इस रीजन को सिलेक्ट करके कि मुझे कितना मैं लूप लगाना है, आगे तो सुनना है मेरे ट्रैक को। मैं बीट्स बना रहा हूँ, मेरे को देखनी है बीट्स अच्छी लग रही है मेरे को या नहीं लग रही है, तो मैं इसको स्टार्ट करके इसको सिलेक्ट करके cycle mode को चेक कर सकता हूँ। अब हम बात करते हैं LCD display के बारे में। जो ये आप पार्टी देख पा रहे हैं ये आपका LCD display है, जो कि इस पूरे प्रोजेक्ट के बारे में हमें इन्फॉर्मेशन देता है। यहाँ पे सब कुछ जैसे आप यहाँ देख रहे होंगे बीट्स और sorry bar, beats, division, tick, tempo, time, key. तो मैं आपको थोड़ा अच्छे से बताता हूँ। इसको मैंने बड़ा कर लिया यहाँ से। मैंने आपको बताया था कमांड Left side, right side, left side से वाइड और छोटा होता है, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं, चार बीट्स पर एक बार, चार डिवीज़न पर एक टिक और 240 टिक्स पर एक डिवीज़न होता है। मैं रिपीट करता हूँ, चार बीट्स पर एक बार, चार डिवीज़न पर एक टिक और 240 टिक्स में एक डिवीज़न होता है। तो मैं आपको बताता हूँ, आप यहाँ पे देखिएगा इस रीजन को। तो ये मेरा पूरा एक बार कंप्लीट हो गया यहाँ से यहाँ तक, जिसमें एक चार बीट्स कंप्लीट यहाँ तक हुई हैं। तो चार बीट्स में एक बार पूरा कंप्लीट हुआ हमारा। और अब आप डिवीज़न को देखिएगा, तो इन चार डिवीज़न में हमारी एक टिक पूरी हुई। देखिए ये पूरी टिक हो गई हमारी। अब 240 टिक्स में एक डिवीज़न, यहाँ से यहाँ तक 240 हो गया, तो हमारा एक डिवीज़न कंप्लीट हो गया। इसको मैं थोड़ा वाइड करके बताता हूँ, दिखाता हूँ आपको। ये 240 और एक डिवीज़न हमारा कंप्लीट। तो इसको मान लीजिए ये हमको वैसे बेसिकली ये तो मैंने आपको डिटेल बता दिया, थोड़ा थोड़ा मैंने आपको डिटेल में बताया है। तो मैं इसका बेसिकली काम क्या होता है, हमारा जो नीडल है इसकी इन्फॉर्मेशन हमको देता है कि ये कहाँ पर है। तो अभी मैंने यहाँ पे किया तो ये ninth bar, one beat, one division, one tick. मैं यहाँ पे जैसे मैं आगे जाना चाहता हूँ तो मैं सर्च करता हूँ वन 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 वन, तो ये कुछ आपका आगे इतना आगे पहुँच गया।
तो आप यहाँ पे ऐसे ही नॉर्मल टाइप करके इसमें आप आगे जा सकते हैं। अब हम बात करते हैं टेम्पो की। टेम्पो बेसिकली हमारे प्रोजेक्ट का टेम्पो है। टेम्पो को हम नॉर्मली बोल, ये जो आप देख पा रहे हैं ये होता है बीपीएम। तो बीपीएम टेम्पो की बात है। बीपीएम मतलब बीट्स पर मिनट, एक मिनट में हमारी कितनी बीट्स आ रही हैं सॉन्ग की, तो इस पर डिसाइड रहता है ये। इस अभी हमारा जो ये सॉन्ग है ये हंड्रेड बी पी एम है इसका, मतलब हंड्रेड बीट्स पर मिनट। इसको मैं बढ़ा सकता हूँ और कम कर सकता हूँ। मेरा सॉन्ग उसी स्पीड से चलेगा, अगर मैं बढ़ाऊँगा तो, कम करूँगा तो उस पर चलेगा। तो ये हो गया हमारी बी पी एम की बात। अब हम बात करते हैं टाइम की, फोर बाई फोर। इसको हम बेसिकली मोस्टली प्रोजेक्ट फोर बाई फोर पे ही होते हैं। ये फोर बाई फोर है, चार बीट्स चार बार, चार बीट्स यहाँ तक, वही का चार बार। यहाँ से हम इसे चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पे इसकी बात करेंगे, यह है की। ये किसी भी सॉन्ग के डिफ़ॉल्ट जो लॉजिक रहता है उसी में ज़रिए रखता है। हम इसको चेंज कर सकते हैं। जैसे हम गाना कोई गाना कोई भी ट्रैक है हमारा, हम इस पे बना रहे हैं या ए माइनर बना रहे हैं, ए शार्प माइनर बना रहे हैं, या बी फ्लैट माइनर पे बना रहे हैं, या बी माइनर पे बना रहे हैं, तो हम उसको चूज़ करके काम कर सकते हैं। तो ये हमारा LCD display हो गया। इसको हम कस्टम भी कर सकते हैं, यहाँ से चेंज कर सकते हैं। जैसे मेरे को खाली अभी बीट्स और प्रोजेक्ट शो हो रहा है लार्ज में, मैं इसको नॉर्मल कर सकता हूँ यहाँ से, तो मेरे को बहुत छोटा शो होगा। यहाँ से मेरे को, मैंने बीट्स एंड टाइम सेलेक्ट किया था लार्ज में, तो मेरे को ये कुछ ऐसे इस तरह का शो होने लगा। इसको हम बोलते हैं सेवेंटी time code. यहाँ पे शो रहा है आपका, ये तो आपको बता ही चुका हूँ मैं। ये एक्चुअली बेसिकली हम जैसे कोई मुस्लिम आप जैसे मूवीज़ एडिटिंग कर रहे हैं, बड़े बड़े जो सॉफ्टवेयर है मूवीज़ के लिए, उनके लिए बहुत ठीक रहता है ये। मैं आपको बता देता हूँ, ये आपका आवर है, ये मिनट है, ये सेकंड है, ये फ्रेम होता है और ये होती है सब डिवीज़न। मैं आपको आगे बढ़ा के बताता हूँ। अभी हमारा track thirty five second, thirty eight seconds कुछ का है, पे आ गया यहाँ पे। ये डिफ़ॉल्ट एक घंटे का ही शो रहता है। आगे तक यहाँ पे आप जा-, जाएंगे तो ये एक घंटे का है पूरा अभी तक। इसमें आपको आगे भी ले जा सकते हैं इसको चाहे तो आगे यहाँ से, तो उसका एक काम रहता है। इसको आप यहाँ पे टाइप करके टाइम को चेंज कर सकते हैं।
इसको आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे बताया कस्टम करना, कस्टम में आपका कुछ इतना बड़ा आ जाएगा, ये यहाँ पे सब कुछ होने लगेगा, बार टाइम सब कुछ। मैं इसको नॉर्मल कर देता हूँ। जो आप ये देख रहे हैं स्क्रीन सबसे ऊपर यहाँ पे, इसको हम यहाँ पे चेंज भी कर सकते हैं। मैं चाहता हूँ कि थोड़ा जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं ये अलग अलग, मैं थोड़ा और शो करना चाहता हूँ यहाँ पे, तो मैं किसी भी एम्प्टी रीजन पे राइट क्लिक करूँगा, customise control bar and display. तो ये जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे सब शो हो रहा है। मैं चाहता हूँ जो मेरा ट्रांसपोज वाला सी ये एरिया है, मैं चाहता हूँ इसको मेरे को और कुछ शो होने लगे, जैसे प्ले फॉर बिगनिंग का ऑप्शन आ जाएगा। तो मैं यहाँ जब भी प्ले करूँगा तो मेरा स्टार्टिंग से स्टार्ट सॉन्ग स्टार्ट होने लगेगा। मैं यहाँ पे जो भी ब्लू टिक करूँगा वो सब मेरे यहाँ पे शो होने लगेगा। अलग अलग मोड्स ऑफ फंक्शन में अलग होगा, इस पर अलग शो होने लगेगा, व्यू में ऑलमोस्ट सभी शो हो रहा है आपको। उसके बाद ओके कर दीजिएगा तो आपका ये सब शो होने लगेगा। तो ये था हमारा LCD display के बारे में था, और थोड़ा मैंने आपको बताया यहाँ पे आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। इस टॉपिक में बस इतना ही।